तो हेलो फ्रेंड्स आपका फिर्से बहुत-बहुत स्वागता है आपके अपने चैनल SMII पे और इस चैनल पे हम आपके लिए लेटेस्ट बैस्मेंट आइडियाज लेके आते रहते हैं तो दोस्तो रिजर्ट सीजन शुरू हो चुका है तो आइए बात करते हैं हमारी एक लाज कैप कंपड़ी की आइटी सेक्टर की कांपड़ी की डैटिस टाटा कंसल्टेंसी सर्फिस तो आप देख सकते हो इस स्टॉक में फ्राइडे के दिन थोड़ी तेजी आ गई है नंबर के बाद पहले गिरावट हुई तरस्डे को लेकि तो आइए इसके नंबर चेक का लेते हैं देख लेते हैं कि कैसे रहे हैं इसके नंबर और आने वाले टाइम में इस स्टॉक में क्या ट्रेंट्स रह सकते हैं यहां पे पहले इसके नंबर पे चल जाते हैं सबसे पहले देखो इसका जो रेवनु है 60,000 क्रोड से भी उपर आया है यहां पर 9% की ग्रोथ आई है ओने जीर और जीर बेसिस नेट इंकम की बात करें यहां पर 11.34,000 क्रोड का डाटा आया है यहां पर 8% की ग्रोथ आई है जबके मार्जन थोड़ा अंतर प्रेच्छे देख रहे हैं तो 18.69 के हैं इतनी जादा भी गरापट नहीं हुई ह मार्जन में slightly reduction हुई है एक परसंट से भी कामे reduction है 0.9% की reduction है लेकिन overall numbers इंप्रूव जरूर हो गए हैं दोस्तों जैसे ही है चलो numbers इंप्रूव जरूर हो गए हैं एक positive indication जरूर यहां पर देखने को मिली है कि company के जो numbers हैं वो इंप्रूव हो गए हैं overall positive आ रहे हैं लेकिन दो क्या सकते हो कि according to the market expectations numbers are slight below expectations तो आई यह देख लेते हैं और क्या-क्या company ने दिया है सबसे पहले देखो कामपणी ने एक buyback का offer दे दिया है company जो आपने दिवेशकों के लिए buyback offer लेके आ रही है 17,000 क्रोड रूपीज का जो है buyback offer ले रही है at a premium of 15% 15% का premium आपको बैठे बठ कर सकते हो this is fifth buyback issue by the TCS in the six years and the company has bought 60,000 क्रोड वर्थ of the shares in the four trenches of the shareholders तो बहुत ही बड़ी कामपणी है और अब buyback offer जो है इसने अपने दिवेशकों को दे दिया है इसकी price भी हम आपके साथ शेर कर देती है company ने जो buyback दिया है उसकी जो है 4150 पर share के हिसाब से offer दी है total value 17,000 तो अब इसकी 3500 के रोंड प्राइस है तो आप देख सकते हो 600 रूपीज जापके पीन परसंड का premium company आपको दे रही है तो जड़ी आप profit booking के mode में हो तो आप इस पर focus कर सकते हो दूसरा दो है इस company dividend भी दे दिया हुआ है और उसके लिए company ने 7th November की date जो है वो fix कर दी है तो dividend देखें को कि company पहले ही dividend देने के लिए जानी जाती है अपने दिवेश को time to time dividend भी देती रहती है और यह second in term dividend है एंड इसके लिए हमने आपको पताया है के 7th November is the record date and rupees 9 per equity share के हिसाब से जो है वो company dividend देने जा रही है and dividend will be dispersed on 7th November यह अच्छी बात है दोस्तों बढ़िया बात ह है एंड रिकॉर्ड देख लो द्वारा 17th October है यह आप दिहान से नोट करो क्योंकि दो डेट साही है एक है रिकॉर्ड डेट एक है डिस्वर्स में डेट जो रिकॉर्ड डेट है वो है 17th October Monday है 16th Tuesday 17 तो जदी आप dividend लेने के mood में हो तो आप 17th October की डेट को fix करो और उसके सब्सक्राइब तो यहां पर देखो जो numbers overall आई है वह तो चलो estimate के साथ से मिस हो गए है थोड़ा से नंबर डीले रहे हैं क्योंकि मार्केट जो है वह कंपनी से कुछ expectation लगा के चलती है तो उसके हिसाफ से numbers थोड़े डीले आई है क्योंकि वर्ड लैबल पर ही आपने देख पर प्रेशर है तो इसलिए दोस्तों इस company के numbers थोड़े डीले रही है जिसके कारण इस stock में थोड़ा सा प्रेशर जरूर शौर्टर में देखने को मिल सकता है लेकिन दोस्तों company अच्छी है fundamental strong है long term में जरूर company जो है वो recover करेगी तो देख लेते हैं different जो analyst है उन्होंने क्या इस पे राय दी है तो 9% की जीर और जीर बिसस पे growth आई है प्रॉक्ट में जो लो numbers grow जरूर हुए है जितने भी हुए है ये to 9% के हिसाब से bottom line increase जरूर हुई है तो ये एक अच्छी बात है तो Morgan Stanley की बात करें 3590 के target आ गए है तो यहाँ पे 3590 के target दिये गए है निमूरा ने इस पे जो reduce की जो है वो rating दे दी है और 3030 जो target दे दी है लेकिन मोतिला लॉसवल अभी भी बहुत ही bullish है तो 4000 प्लस तक के target जो है वो आ रहे है दुवामा के भी 4150 तक के target है और इन credit के देखें तो 3628 के target है overall target बहुत ही बढ़िया है और overall target जो है 4000 प्लस के है तो हमारी तरब स से भी आप इस पर buy कर सकते हो 4000 प्लस तक के target next one year में देखने को मिल सकते है यह देखो आज नमबर ना है इसका मतलब यह निया कि कल को यह stock 4000 चला जाएगा next one year का जो target है वो 4100 तक का लेके आप चल सकते हो तो थैंक्स किन मिलेंगे नए वीडियो के साथ अभी तक जदी आप हमारे चैनल के साथ नहीं जुड़े हो तो दोस्तों हमारे चैनल को आप subscribe कर लो